ATOMIC STRUCTURE के अंदर रूल्स फॉर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के रूल्स जो लगाए जाते हैं ना, उनके अंदर कुछ प्रिंसिपल्स को हमें फॉलो करना होता है। और फॉलो करने के लिए दो बातें समझ लो पहले दिमाग में। वो दो बातें कौन-कौन सी हैं? तो वो दो बातें ये हैं कि भाई जो रूल्स आप लगाओगे वो या तो आप सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम वाले एटम पे लगाओगे या फिर आप लगाओगे उसे मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम वाले एटम पर। यानी कि आपने लगाया या तो हाइड्रोजन एटम पर या हाइड्रोजन लाइक आयंस पर जिनमें कि एक ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, या फिर आपने इस रूल्स को लगाया मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम वालों पर। मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम का मतलब एक से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन वाले, सही है, जिसमें कि इलेक्ट्रॉन्स के जो नंबर हैं वो एक से ज़्यादा हैं, वो हो गए मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम, जैसे सोडियम हो गया, ठीक है। अब जितने भी सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम वाले होते हैं ना, जितने भी सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम वाले होते हैं उनमें केवल और केवल न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में इलेक्ट्रिक फोर्स लगता है, और वो कैसा होता है? अट्रैक्टिव, यानी एक ही फोर्स काम करता है। किनके बीच में? न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में, एक ही इलेक्ट्रॉन है। लेकिन जो मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम वाले होते हैं, मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम वालों के अंदर ये जो फोर्स लगता है, ये फोर्स इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में भी लगेगा और न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन्स के बीच में भी लगेगा। अब इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कैसा होता है? नेगेटिव। तो नेगेटिव नेगेटिव क्या हो गया? रिपल्शन। तो बेसिकली जितने भी मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम वाले होते हैं, इन मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम वालों पर जो फोर्स लगता है वो दो तरीके का होता है। एक होता है आपका न्यूक्लियस का अट्रैक्टिव फोर्स और दूसरा होता है इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में लगने वाला इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन फोर्स, यानी कि रिपल्सिव फोर्स। Got it? तो दो ये तरीके के फोर्स हो गए। एक फोर्स हो गया तुम्हारे पास न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में लगने वाला और दूसरा दो इलेक्ट्रॉन्स के बीच में लगने वाला। अब देखो दो तरीके के आपको एटम मैंने बताया, एक मोनो इलेक्ट्रॉनिक यानी कि सिंगल इलेक्ट्रॉन वाले, और एक आपको मैंने बताया मल्टी इलेक्ट्रॉनिक यानी कि मोर देन वन इलेक्ट्रॉन वाले। अब जितने भी ये मोनो इलेक्ट्रॉनिक वाले जो होते हैं ना, इन मोनो इलेक्ट्रॉनिक वालों के अंदर जो एनर्जी होती है, एक ही सबशेल में बैठे हुए जो ऑर्बिटल्स होते हैं उनकी एनर्जी जो होती है वो बराबर होती है, यानी एक ही एनर्जी लेवल पे लाई करने वाले सबशेल्स जितने भी होते हैं उनकी एनर्जी बराबर होती है। जैसे पहली शेल में एक ही होता है एस ऑर्बिटल, ठीक है ना, दूसरी में दो सबशेल होते हैं टू एस और टू पी, तीसरी में तीन होते हैं थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी, ऐसी चौथी में चार होते हैं four S, four P, four D और फोर एफ।
Four D and four F. अब एक ही शेल के अंदर लाई करने वाली जितनी भी सब सेल्स होती हैं वो भले ही अलग अलग टाइप की हों, लेकिन उनकी एनर्जी जो लाई करती है वो एक ही लेवल पे लाई करती है। ठीक है, जैसे टू एस और टू पी एक ही लेवल पे लाई कर रहे हैं, three S three P three D एक ही लेवल पे लाई कर रहे हैं, four S four P four D four F ये सब एक ही लेवल पे लाई कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि इन सब सेल्स की जो एनर्जी है वो सब के सब बराबर है, क्योंकि इन सभी सब शेल्स के जो एनर्जी लेवल्स हैं वो एक ही लाइन पे लाई कर रहे हैं। ठीक है, तो हमें इससे ये समझ में आ गया कि एनर्जी किसी भी सबशेल की एनर्जी किसी भी सबशेल की डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर पर, यानी आगे वाले नंबर पर, यानी एन पर। जब तक एन की वैल्यू सेम होगी ना तो एनर्जी ज़्यादा होगी, और अगर एन ज़्यादा कर दिया तो एनर्जी भी ज़्यादा होगी। तो सबसे हाई नंबर किसका है? Four S four P four D F four F वालों का। तो एनर्जी सबसे ज़्यादा किसकी हुई? फोर वालों की, और सबसे कम किसकी हुई? वन वालों की। तो इसका मतलब ये हुआ कि वन एस वाले की एनर्जी कम हुई टू एस और टू पी से, टू एस और टू पी की एनर्जी कम हुई three S three P three D से, और three S three P three D की एनर्जी कम हुई four S four P four D और फोर एफ से। ठीक है, ये सिस्टम जो मैंने बताया है किस पे वैलिड है? मोनो इलेक्ट्रॉनिक वालों पर, यानी कि जिनमें कि एक इलेक्ट्रॉन होता है उन पर एनर्जी के जो लेवल्स होते हैं वो सब बराबर होते हैं। ठीक है, बात करते हैं मल्टी इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम वालों के लिए। तो जितने भी मल्टी इलेक्ट्रॉनिक वाले होते हैं, यानी एक ही सबशेल में बैठे हुए जो ऑर्बिटल्स होते हैं, उनकी एनर्जी जो होती है वो डिफरेंट होती है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में क्या बढ़ जाता है? रिपल्शन बढ़ जाता है। अब इस डायग्राम को चेक करो तो वन एस के बाद टू एस आया, लेकिन टू पी ऊपर निकल गया, क्योंकि टू पी की एनर्जी टू एस से ज़्यादा है। टू पी के बाद इलेक्ट्रॉन सीधा एंटर करा थ्री एस के अंदर। अब थर्ड शेल का पी थ्री एस के साथ ही होना चाहिए, क्योंकि थ्री पी की एनर्जी थ्री एस से ज़्यादा है। है दोनों एक ही सब शेल के ऑर्बिटल, थ्री एस हुआ, थ्री पी हुआ, थ्री डी हुआ, है सब एक ही सब शेल के ऑर्बिटल, लेकिन एनर्जी का डिफरेंस आ गया, यानी थ्री एस में कम है, थ्री पी में उससे ज़्यादा एनर्जी और थ्री डी में सबसे ज़्यादा एनर्जी है। कुल मिलाकर के मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम वालों की जो एनर्जी होती है केवल और केवल एन पे डिपेंड नहीं करती है, केवल और केवल एन पे डिपेंड नहीं करती है, बल्कि एन प्लस एल के सम पे डिपेंड करती है।
मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम के केस में एनर्जी की जो वैल्यू होती है वो डिपेंड करती है एन और एल के सम पर। इसमें एन का मतलब प्रिंसिपल क्वांटम नंबर और एल का मतलब azimuthal quantum number, azimuthal quantum number. यानी एन प्लस एल की वैल्यू प्रोपोर्शनल हो गई एनर्जी के, तो एन प्लस एल की वैल्यू अगर ज़्यादा होगी तो एनर्जी ज़्यादा होगी, और अगर एन प्लस एल का सम कम हुआ तो एनर्जी कम होगी। तो एनर्जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हुआ एन प्लस एल की वैल्यू पर। एन प्लस एल जब वैल्यू ज़्यादा तो एनर्जी ज़्यादा, और अगर एन प्लस एल की वैल्यू कम तो एनर्जी कम। सही है। अब क्या निकालना पड़ेगा? एन प्लस एल एनर्जी पता करने के लिए। अब आप चेक करो डायग्राम के अंदर, तो थ्री डी की जो एनर्जी है वो थ्री डी की एनर्जी फोर एस से ज़्यादा है या नहीं है? तो थ्री डी की एनर्जी फोर एस से क्यों ज़्यादा है ये कैसे पता चला? तो उसके लिए मैंने एन प्लस एल निकाला थ्री डी का। तो थ्री डी के लिए एन की वैल्यू कितनी हो गई? थ्री, और डी के लिए एल की वैल्यू कितनी होती है? टू। तो अब आप इसका एन प्लस एल निकाल लो, तो एन प्लस एल का सम कितना आ गया? तो वैल्यू कितनी आ गई एन प्लस एल करके? तो three plus two equal to five, ये आ गया थ्री डी का एन प्लस एल। ठीक है, अब ऐसी तुम जरा फोर एस के लिए और निकालो, तो फोर एस के लिए एन की वैल्यू कितनी है? फोर, और एस के लिए एल की वैल्यू ज़ीरो होती है। तो ज़रा एन प्लस एल करो, यानी कि फोर प्लस ज़ीरो करके देखो, तो फोर प्लस ज़ीरो जैसी करते हो तो आंसर कितना आया? फोर। ठीक है, तो अब किसका एन प्लस एल ज़्यादा है ज़रा चेक करो, तो थ्री डी का N plus L four S के एन प्लस एल से ज़्यादा हुआ या नहीं हुआ? तो एनर्जी किसकी ज़्यादा हुई? थ्री डी की ज़्यादा हुई या नहीं हुई फोर एस से? तो इसलिए थ्री डी का जो लेवल है वो फोर एस से ऊपर है या नहीं है? Got it? तो थ्री डी की एनर्जी फोर एस से ज़्यादा हुई। ये कैसे पता चला? एन प्लस एल के रूल से, जो क्या डिसाइड करेगा? सब शेल्स की एनर्जी। अब ये जो एन प्लस एल का सम है, ये जो एन प्लस एल का सम है, ये एन प्लस एल का जो सम रूल है, ये सम रूल जो होता है, हम इसी सम रूल को बोला जाता है बोहर्स बरी रूल। क्या बोला जाता है? Bohr's Bury rule. Got it? तो देखो थ्री पी और फोर एस, इन दोनों के एन प्लस एल के सम निकालो। थ्री पी का कितना आ रहा है? फोर, और फोर एस का कितना आ रहा है? फोर। और मैंने ये बोला था जब आप फिलिंग करते हो तो एनर्जी के बेसिस पे करते हैं, अब जो मैंने डायग्राम बनाया है उस डायग्राम के अंदर अगर आप चेक करो तो थ्री पी और फोर एस दोनों के लेवल अलग अलग हैं, लेकिन दोनों का एन प्लस एल सेम आ रहा है। तो एन प्लस एल की वैल्यू अगर सेम आ जाती है तो ऐसी सिचुएशन के अंदर किसकी एनर्जी ज़्यादा किसकी एनर्जी कम है ये कैसे डिसाइड होगा? तो उसके लिए डिसाइड होगा एन फैक्टर। जिसके लिए एन की वैल्यू यानी प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू कम होगी ना, उसकी एनर्जी कम होगी, और जिसके लिए एन ज़्यादा होगा उसकी एनर्जी ज़्यादा होगी। तो थ्री पी का जो आगे वाला एन है यानी कि वो कम है, तो थ्री पी की एनर्जी कम हुई, और फोर एस का जो एन है वो ज़्यादा है, तो इस हिसाब से फोर एस की एनर्जी थ्री पी से ज़्यादा हुई या नहीं हुई? ठीक है, तो अगर हम एन प्लस एल के रूल के हिसाब से चलें और one S, two S, two P, three S, three P, four S और थ्री डी, अगर हम इनको अरेंज करें तो सबसे ज़्यादा एनर्जी किसकी है? थ्री डी वाले की, और सबसे कम किसकी है? वन एस वाले की। एन प्लस एल का सम निकालो तो वन एस का एन प्लस एल कितना हुआ है? वन, टू एस का टू, टू पी का थ्री, थ्री एस का थ्री, थ्री पी का कितना? फोर, फोर एस का कितना? फोर, और थ्री डी का फाइव। तो हाईएस्ट एन प्लस एल किसका हुआ? थ्री डी का, और लोएस्ट एन प्लस एल किसका हुआ? वन एस का। Got it? तो ये आ गई आपके पास एन प्लस एल की वैल्यूज़ के ऑर्डर के अंदर ऑर्बिटल्स का पैटर्न। यानी कि ये श्योर शॉट है कि सबसे पहले इलेक्ट्रॉन वन एस में एंटर करेगा, उसके बाद टू एस में जाएगा, टू एस के बाद टू पी में जाएगा, टू पी के बाद थ्री एस में, थ्री एस के बाद थ्री पी में, थ्री पी के बाद फोर एस में, और, और लास्ट में थ्री डी। अब आपको अगर इलेक्ट्रॉन्स ऑर्बिटल में फिलअप करने हैं तो आपको चार बातें ध्यान रखनी है। तो वो चार बातें कौन कौन सी, यानी चार रूल कौन कौन से हैं? तो पहला है AUFBAU, दूसरा है पॉलीज, पॉलीज का एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, तीसरा है आपके पास HUNDS RULE, और चौथा होता है रिलेटिव एनर्जी। ठीक है, तो ये चार हो गए तरीके जिनकी मदद से आप ऑर्बिटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन को फिल करेंगे। उनमें से सबसे पहला हम डिस्कस करने जा रहे हैं AUFBAU रूल। इसमें से पॉलीज, हुंड्स ये दोनों साइंटिस्ट का नाम है, लेकिन AUFBAU जो है वो साइंटिस्ट का नाम नहीं है। AUFBAU तो एक जर्मन वर्ड है, जिसका क्या मतलब है? जिसका मतलब है बिल्डिंग अप। AUFBAU का क्या मतलब है? German word. Aufbau is a German word which means building up. यानी कि अगर तुम्हें बिल्डिंग बनानी है तो बिल्डिंग बनाने के लिए नींव को मजबूत रखना है, तभी तो टॉप को खड़ा करोगे। तो अगर बिल्डिंग मजबूत बनेगी तो बिल्डिंग मजबूत बनाने के लिए उसकी नींव जो है वो मजबूत रखनी है। ठीक है, नींव जितनी मजबूत होगी बिल्डिंग उतनी बढ़िया खड़ी होगी। अब ये बिल्डिंग को बनाने के लिए हम जिस रूल को साथ में लगाते हैं वो रूल कहलाता है बोसबरी रूल, यानी कि एन प्लस एल का रूल। ठीक है, तो AUFBAU रूल के अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉन को हमें जो फिल करना है वो सबसे पहले लोएस्ट एनर्जी के ऑर्बिटल में करना है, उसके बाद इलेक्ट्रॉन धीरे धीरे एंटर करेगा हाईएस्ट एनर्जी के ऑर्बिटल में, यानी कि lowest energy orbital electron enter first. Lowest energy के ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन को आपको पहले एंटर कराना है and highest energy and highest energy orbital electron goes to go goes last. Got it? यानी कि रूल के अकॉर्डिंग लोएस्ट एनर्जी के ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन को पहले लीजिए और हाईएस्ट एनर्जी के ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन को बाद में रखिए। लोएस्ट कौन सा होगा, हाईएस्ट कौन सा होगा, उसकी एनर्जी कैसे पता चलेगी? तो एन प्लस एल का सम निकालते जाइए, उसके सम से आपको वैल्यूज कैलकुलेट हो जाएंगी।
देखो अब तुम्हारे पास नेक्स्ट स्टार्ट होता है AUFBAU प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग आप इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग कैसे करोगे सब शेल्स के अंदर। तो पहली शेल में एक सब शेल होती है वन एस, दूसरी में दो, टू एस और टू पी, तीसरी में तीन, चौथी में चार। पांचवी का नंबर आपको चौथे ऐसा करना है, छठे का नंबर आपको दूसरे ऐसा, तीसरे ऐसा करना है और सातवें का नंबर आपको दूसरे ऐसा कर देना है। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन वन एस के अंदर जाएगा, वन एस फिल होने के बाद टू एस में, टू एस जब फिल हो जाएगा तो टू एस के बाद इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा टू पी के अंदर, टू पी के बाद जाएगा थ्री एस के अंदर, एरो के अकॉर्डिंग चलना है। थ्री एस फिलअप होने के बाद इलेक्ट्रॉन जाएगा थ्री पी के अंदर, थ्री पी के बाद फोर एस के अंदर, फोर एस फिलअप हो जाएगा तो उसके बाद इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा थ्री डी के अंदर, थ्री डी के बाद फोर पी के अंदर, फोर पी के बाद फाइव एस के अंदर, फाइव एस के बाद इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा फोर डी के अंदर, फोर डी के बाद फाइव पी के अंदर, फाइव पी के बाद सिक्स एस के अंदर, सिक्स एस के बाद इलेक्ट्रॉन सीधा एंटर करेगा आपके पास फोर एफ, उसके बाद फाइव, उसके बाद सिक्स पी और उसके बाद फिर सेवन एस, उसके बाद इलेक्ट्रॉन सेवन एस से एंटर करेगा फाइव एफ के अंदर, फाइव एफ के बाद सिक्स डी के अंदर, सिक्स डी के बाद सेवन पी के अंदर। सही है, यानी लोएस्ट एनर्जी का ऑर्बिटल हो गया वन एस और हाईएस्ट एनर्जी का जो ऑर्बिटल हो गया वो हो गया आपके पास सेवन पी। ठीक है, तो ये हो गया आपके पास फिलिंग का पैटर्न। यानी कि अगर मैं एनर्जी लेवल डायग्राम से इसका पैटर्न तैयार करूं तो पहले इलेक्ट्रॉन सबसे पहले आपको एंटर कराना है वन एस के अंदर, वन एस के बाद टू पी के अंदर, टू पी के बाद थ्री एस के अंदर, थ्री एस के बाद थ्री पी के अंदर और थ्री पी के बाद सीधा फोर एस के अंदर। और जैसे ही फोर एस बढ़ जाएगा तो इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा थ्री डी के अंदर। अब आप ये चेक करो कि जो थर्ड शेल का थ्री डी है वो फिलअप कब हो रहा है, जब फोर्थ शेल का फोर एस फिलअप हो गया उसके बाद। Got it? Pauli's exclusion principle के अकॉर्डिंग कभी भी एक ऑर्बिटल के अंदर दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं आते हैं।
यानी कि अगर तुम्हारे पास कोई शू बॉक्स है तो एक शू बॉक्स के अंदर दो शूज़ आएंगे। अब अगर तीसरा शूज़ आप उसमें लगा और डालने की कोशिश करोगे तो जो बॉक्स है वो फट जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही एक ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन आते हैं और दोनों इलेक्ट्रॉन का जो स्पिन होता है रोटेट करने का वो एक दूसरे के अपोजिट होता है। अगर एक इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज घूम रहा है तो दूसरा इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। ये हो गई इसके स्पिन। इस स्पिन को मैं रिप्रेजेंट कर दिया एस से, यानी कि दो इलेक्ट्रॉन में से एक इलेक्ट्रॉन का स्पिन अगर क्लॉकवाइज है तो दूसरे इलेक्ट्रॉन का स्पिन हमेशा ही एंटी क्लॉकवाइज होगा। अब plus one plus one by two या माइनस वन बाई टू, ये दो तरह के स्पिन हो गए। Plus one by two represent करता है क्लॉकवाइज स्पिन को और minus one by two represent करता है एंटी क्लॉकवाइज स्पिन को। तो प्लस वन बाई टू के लिए एरो को आप ऊपर दिखा दो और माइनस वन बाई टू के लिए यानी एंटी क्लॉकवाइज के लिए एरो को आप नीचे की तरफ दिखा दो। तो एरो नीचे तो मतलब एंटी क्लॉकवाइज, एरो ऊपर तो मतलब क्लॉकवाइज। यानी कि अगर एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन है तो दोनों का जो रोटेशन होगा वो अपोजिट डायरेक्शन में होगा, एक का क्लॉकवाइज होगा तो दूसरे का एंटी क्लॉकवाइज होगा। लॉ के according an orbital can not accommodate more than two electrons, यानी कि एक ऑर्बिटल में कभी भी दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं आएंगे। या दूसरे शब्दों में आप ये बोल लो कि किसी भी दो इलेक्ट्रॉन के चारों क्वांटम नंबर की वैल्यू कभी भी सेम नहीं होती। No two electrons can have the same value of all the four quantum numbers. किसी भी दो इलेक्ट्रॉन के चारों क्वांटम नंबर की वैल्यू कभी सेम नहीं होती। अगर तीन क्वांटम नंबर की वैल्यू सेम हो जाएगी तो चौथी वाली डिफरेंट हो जाएगी। अगर तीन क्वांटम नंबर की वैल्यू सेम हो जाए तो चौथे क्वांटम नंबर की वैल्यू डिफरेंट हो जाएगी। चार क्वांटम नंबर कौन कौन से होते हैं? तो प्रिंसिपल, एजीम्यूथल, मैग्नेटिक और स्पिन, यही तो होते हैं चार क्वांटम नंबर। तो इन चार क्वांटम नंबर में से अगर तीन की वैल्यू सेम हो जाए तो चौथे क्वांटम नंबर की वैल्यू डेफिनेट सी बात है वो डिफरेंट होगी दो इलेक्ट्रॉन्स के लिए। जैसे कि ऑर्बिटल के अंदर आपके पास दो इलेक्ट्रॉन हैं। अब आपने दो इलेक्ट्रॉन की इसमें फिलअप करा, एक का एरो आपने ऊपर करा और एक का एरो आपने नीचे किया, तो एक का एरो ऊपर और दूसरे का एरो नीचे। अब आप मान लो अगर तीसरे इलेक्ट्रॉन को डालते हो तो दो ही कंडीशन होगी, या तो उसका एरो ऊपर करोगे या नीचे करोगे। अगर आप उसका एरो ऊपर की तरफ करते हो तो इस वाले इलेक्ट्रॉन के सारे क्वांटम नंबर पहले वाले इलेक्ट्रॉन के सिमिलर हो गए, और अगर आप नीचे की तरफ करते हो तो नीचे वाले इलेक्ट्रॉन का सारे के सारे क्वांटम नंबर की वैल्यू दूसरे वाले इलेक्ट्रॉन के सिमिलर हो जाएंगे।
ठीक है, तो मतलब तीन तो आ ही नहीं सकते, क्योंकि अगर तीन आ गए तो किसी भी दो के क्वांटम नंबर की चारों वैल्यू सेम हो जाएगी, इसलिए मैक्सिमम कितने आ पाएंगे उस ऑर्बिटल के अंदर, दो, यानी कि दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन कभी ऑर्बिटल में नहीं आएंगे। अब अगर आपको एनथ ऑर्बिट दिया हुआ और उस एनथ ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन्स के नंबर निकालने हैं, तो किसी भी ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन्स के नंबर निकालने के लिए जनरल फॉर्मूला वर्क करेगा टू एन स्क्वायर का। Total number of electrons in an orbit और a shell is always two n square. अब उसके आगे से आप टू का फैक्टर हटा दो तो क्या बचेगा, एन स्क्वायर। ये एन स्क्वायर बताएगा नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स, क्योंकि बताया क्या गया, एक ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं, दो। तो अगर आपके पास एन स्क्वायर ना ऑर्बिटल्स हैं और एक ऑर्बिटल में दो आएंगे तो एन स्क्वायर ऑर्बिटल्स में कितने आएंगे, टू एन स्क्वायर ही तो आएंगे। ठीक है, अब मैंने एक क्वेश्चन दिया कि थर्ड शेल के अंदर ऐसे कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं जिनके की स्पिन सेम होंगे। तो थर्ड शेल के अंदर आप ये चेक कर लो कि थर्ड शेल में इलेक्ट्रॉन्स के नंबर आएंगे कितने। तो एन की वैल्यू को आप टू एन स्क्वायर वाले फॉर्मूले के अंदर थ्री पुट कर लो। तो एन की वैल्यू को आपने लगाया थ्री और टू एन स्क्वायर के हिसाब से इसका आंसर कितना हो गया, एटीन। ये हो गया एटीन। ठीक है, अब अठारह में से नौ इलेक्ट्रॉन ऐसे होंगे जिनके स्पिन एक ही डायरेक्शन में होंगे और नौ इलेक्ट्रॉन ऐसे होंगे जिनके स्पिन अपोजिट डायरेक्शन में होंगे। यानी नौ इलेक्ट्रॉन के स्पिन हो गए प्लस वन बाई टू के अंदर और नौ इलेक्ट्रॉन के स्पिन हो गए माइनस वन बाई टू के अंदर। ठीक है भाई, अब आता है तुम्हारे पास नेक्स्ट HUNDS RULE, और HUNDS RULE को बोला जाता है Hund's rule of maximum multiplicity. ठीक, मल्टीप्लिसिटी का मतलब होता है स्पिन वैल्यू। स्पिन वैल्यू कितनी होगी, इसको निकालने के लिए जनरल फॉर्मूला वर्क करेगा एन बाई टू। सबसे नीचे है S is equals to N by two. इसमें एन का मतलब होता है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। ये प्रिंसिपल हुंड्स का ये कहता है कि इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग तब तक नहीं करनी है जब तक कि इक्वल एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स के अंदर, जो कि होते हैं पीडीएफ वाले, इक्वल एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन जो है वो सिंगल सिंगल फिल ना हो जाए। अब पी के जो तीन इक्वल ऑर्बिटल्स हैं वो कौन कौन से हैं, P X P Y P Z. D के कौन कौन से हैं, D X Y D Y Z D X Z D X square Y square. ये तो पी के हो गए, पी एक्स पी वाई और पी जेड। ठीक है, ऐसे ही डी के हो गए, ऐसे ही एफ के हो गए। डी के कितने होते हैं, पाँच, एफ के कितने ऑर्बिटल होते हैं, सात। ठीक है, तो इन ऑर्बिटल्स के अंदर जब आप इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करोगे तो जब तक कि हर एक ऑर्बिटल के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन चला नहीं जाएगा उससे पहले आप पेयरिंग इलेक्ट्रॉन की करोगे नहीं।
ठीक है, क्योंकि अगर आप पेयरिंग कर दोगे तो पेयरिंग करने से अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो होंगे उनके नंबर कम हो जाएंगे, तो स्पिन वैल्यू जो है वो कम हो जाएगी। क्योंकि स्पिन वैल्यू निकालने के लिए जनरल फॉर्मूला जो वर्क करता है वो करता है S is equals to N by two. ठीक है, अब एन का मतलब मैंने बोला कि इसके अंदर होता है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, और अगर पी ऑर्बिटल है और पी ऑर्बिटल को आप चेक करो तो अगर तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते तो स्पिन कितना आता, थ्री बाई टू, लेकिन एक पेयर्ड होने की वजह से मात्र एक ही अनपेयर्ड रह जाएगा तो स्पिन कितना हो गया, वन बाई टू, तो स्पिन वैल्यू कम हो गई, नहीं हो गई, आनी चाहिए थ्री बाई टू, रह कितनी जाएगी, वन बाई टू। ठीक है, तो स्पिन वैल्यू निकालने के लिए यूज़ करना है क्या, एन बाई टू का फॉर्मूला। तो इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग तब तक नहीं करनी है जब तक कि हर एक इक्वल एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन फिलअप ना हो जाए। ठीक है, अब मैंने जैसा बोला कि पी के अंदर आपको फिलअप करना है, स्पिन वैल्यू कितनी आएगी मैक्सिमम, थ्री बाई टू, तो स्पिन वैल्यू मैक्सिमम लाने के लिए तीनों इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड कंडीशन के अंदर एक एक बार डाल दोगे। ठीक है, ऐसे ही आपने अब डी का निकाला, तो डी में अगर आप पांचों ऑर्बिटल के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन डालते हो तो स्पिन कितना आएगा, five by two. S F के अंदर कितना आएगा, सेवन बाई टू। तो हाईएस्ट स्पिन जो आ रही है वो आ किस में रही है, एफ के अंदर, और लोएस्ट स्पिन किस में आ रही है, पी के अंदर। स्पिन वैल्यू निकालने के लिए general formula N by two. HUNDS rule के according electron pairing does not take place between the orbitals of the same subshells, that is P D F, until each one is singly filled. This is HUNDS rule. Maximum multiplicity means spin value maximum चाहिए। अब ऑर्बिटल किसमें कितने कितने होते हैं उसके लिए एक नंबर याद कर लो, एक तीन पाँच सात। एस में होते हैं एक ऑर्बिटल, पी में होते हैं तीन ऑर्बिटल, डी में होते हैं पाँच और एफ में होते हैं सात। ठीक है, तो नंबर क्या क्या आएगा S P D F का, तो S P D F का नंबर आएगा एक तीन पाँच और सात। ठीक है, सारी ऑड वैल्यूज हो गई। एस में एक ऑर्बिटल, पी में तीन ऑर्बिटल, डी में पाँच ऑर्बिटल और एफ में सात ऑर्बिटल। तो unpaired condition S P D F की कितनी कितनी आ गई, एक तीन पाँच और सात की। तो एस में जब एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होगा तो पेयरिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा कौन, दूसरा इलेक्ट्रॉन। पी में रेस्पॉन्सिबल होगा चौथा इलेक्ट्रॉन, डी में रेस्पॉन्सिबल होगा तुम्हारा छठा इलेक्ट्रॉन और एफ में आठवां इलेक्ट्रॉन। यानी कि ये इलेक्ट्रॉन जो पेयर होंगे S P D F के अंदर, ये कौन कौन से होंगे, एफ में आठवां, डी में छठा, पी के अंदर चौथा और एस के अंदर दूसरा। तो ये हो गई इनकी पेयरिंग कंडीशंस। अब एक फैक्टर होता है जिसको बोलते हैं एक्सचेंज एनर्जी। अब ये एक्सचेंज एनर्जी जो होती है ये स्टेबिलिटी डिसाइड करती है। एक्सचेंज एनर्जी से स्टेबिलिटी कैलकुलेट करते हैं। तो एक्सचेंज एनर्जी जो होती है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है स्टेबिलिटी के। Exchange energy directly proportional to stability. Exchange energy की वैल्यू ज़्यादा होगी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी। एक्सचेंज एनर्जी की वैल्यू कम आएगी तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी। अब हाफ फिल्ड और फुल फिल्ड ऑर्बिटल जो होते हैं वो एक्स्ट्रा स्टेबल क्यों होते हैं? हाफ फिल्ड और full filled orbital extra stable क्यों होते हैं? तो हाफ फिल्ड और फुल फिल्ड वाले एक्स्ट्रा स्टेबल जो होते हैं उसके पीछे क्या रीज़न है उसको समझो। तो इसके पीछे दो रीज़न होते हैं। तो वो दो रीज़न कौन कौन से हैं? तो उन दो रीज़न्स के अंदर सबसे पहला है तुम्हारा सिमेट्री। पहला रीज़न है सिमेट्री का, और दूसरा रीज़न है तुम्हारे पास एक्सचेंज एनर्जी का। ठीक है, यानी हाफ फिल्ड और full filled orbitals extra stable क्यों होते हैं? तो पहला होता है सिमेट्री की वजह से और दूसरा होता है एक्सचेंज एनर्जी की वजह से। सिमेट्री की बात करें तो पी की हाफ फिल्ड कंडीशन जो हो गई वो तीन इलेक्ट्रॉन के लिए हो गई, यानी पी थ्री। हमने पी के तीनों ऑर्बिटल्स में एक एक इलेक्ट्रॉन डाल दिया। ठीक है, तो ये कंडीशन हो गई पी की हाफ फिल्ड। और पी की फुल फिल्ड कंडीशन कितने की हो गई? सिक्स की। ठीक, तो ये जो कॉन्फ़िगरेशन है पी का, ये कैसा कॉन्फ़िगरेशन है? सिमेट्रिकल, क्योंकि फुलफिल करते ही वैल्यू जो आ रही है वो इवन आ रही है। ठीक है, तो ये कंडीशन हो गई सिमेट्री, यानी सिमेट्रिक कंडीशन। अब एक्सचेंज एनर्जी की बात करते हैं। तो एक्सचेंज एनर्जी के बेसिस पर स्टेबिलिटी कैसे निकालोगे? ठीक है, तो एक्सचेंज एनर्जी के बेसिस पर स्टेबिलिटी ऐसे निकलेगी कि भाई डी में आपको पता है पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, होते हैं। तो जो डी का पहला इलेक्ट्रॉन है वो आगे के चार इलेक्ट्रॉन के साथ एक्सचेंज कर सकता है। डी का पहला इलेक्ट्रॉन आगे के चार इलेक्ट्रॉन जो बैठे हुए हैं ऑर्बिटल में उनके उनके साथ एक्सचेंज करेगा नहीं करेगा? तो इसकी एक्सचेंज वैल्यू कितनी हो गई? फोर की। कौन से वाले इलेक्ट्रॉन की? पहले इलेक्ट्रॉन की। अब तुमने निकाली एक्सचेंज एनर्जी दूसरे इलेक्ट्रॉन की, तो दूसरे इलेक्ट्रॉन के कितने एक्सचेंज आए? तीन। फिर निकाली तुमने दूसरे इलेक्ट्रॉन, तीसरे इलेक्ट्रॉन की, तो तीसरे इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज कितना आया? टू। चौथे इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज निकाला, कितना आया? एक। अब टोटल एक्सचेंज की ज़रा वैल्यू निकालो, तो चार प्लस तीन प्लस दो प्लस एक ऐड करके देखो कितना हो गया टोटल एक्सचेंज, टेन का। यानी डी में जब पाँच इलेक्ट्रॉन है, यानी हाफ फिल कंडीशन है, तो टोटल एक्सचेंज की वैल्यू कितनी आ रही है? टेन आ रही है। तो अगर पाँच इलेक्ट्रॉन के लिए टेन एक्सचेंज आ रहे हैं तो दस इलेक्ट्रॉन के लिए टोटल बीस एक्सचेंज हो जाएंगे। जितनी ज़्यादा एक्सचेंज वैल्यू आएगी, जितनी ज़्यादा एक्सचेंज वैल्यू आएगी उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी होगी। तो डी टेन और डी फाइव में से कौन ज़्यादा स्टेबल हुआ? D ten configuration D five configuration के कंपैरेटिव ज़्यादा स्टेबल हुआ या नहीं हुआ? डी टेन और डी फाइव दो कॉन्फ़िगरेशन है। डी टेन में आ रहे हैं टोटल मिला के ट्वेंटी एक्सचेंज, जबकि डी फाइव में आ रहे हैं टेन एक्सचेंज। तो दोनों एक्सचेंजेस में से जिस एक्सचेंज की वैल्यू हाई होगी उसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी। तो इसलिए डी ऑर्बिटल में उसका डी टेन यानी कि उसका फुलफिल कंडीशन उसके हाफ फिल कंडीशन के कंपैरेटिव ज़्यादा स्टेबल होता है। Got it? Simple simple बात थी। एक्सचेंज एनर्जी से क्या निकाली जाती है? तो एक्सचेंज एनर्जी से स्टेबिलिटी निकाली जाती है। एक्सचेंज एनर्जी से स्टेबिलिटी निकाली जाती है। ठीक है। HUNDS RULE का मतलब बहुत अच्छे से आ गया होगा समझ में कि HUNDS RULE के अंदर करना क्या है। अब यहाँ एक क्वेश्चन मैंने आपको दिया कि इलेक्ट्रॉन है किसी एटम के अंदर और उसकी पहली शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, दूसरी शेल में आठ इलेक्ट्रॉन है, तीसरी शेल में नौ इलेक्ट्रॉन है और चौथी शेल में दो इलेक्ट्रॉन है। यानी के शेल में दो, एल शेल में आठ, एम के अंदर नौ और एन के अंदर दो। अब आपसे पूछा जा रहा है कि इस एटम का एटॉमिक नंबर कितना होगा। तो इस एटम का एटॉमिक नंबर निकालने के लिए सारे इलेक्ट्रॉन्स को लेकर के ऐड कर दो तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स की वैल्यू कितनी आ रही है? ट्वेंटी वन। ठीक है, तो ये टोटल मिलाकर के इक्कीस इलेक्ट्रॉन होगा इसके अंदर। अब के शेल के अंदर आ रहे हैं दो इलेक्ट्रॉन, तो के शेल में कौन सा सब शेल होता है? One S. एल के अंदर यानी दूसरी शेल में दो सब शेल, तीसरी शेल के अंदर तीन सब shell, three S three P three D, और चौथी शेल यानी एन शेल कितने हो गए? Four S four P four D और फोर एफ। ठीक है, अब इसमें इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करना शुरू करो AUFBAU का रूल लगा करके। वन एस में डाले दो इलेक्ट्रॉन, वन एस भर जाएगा तो टू एस, टू एस के बाद टू पी, टू पी में आ जाएंगे कितने? छः इलेक्ट्रॉन। अब उसके बाद नंबर लगा दो थ्री एस का, थ्री एस में हो गए दो इलेक्ट्रॉन, थ्री पी में हो गए छः इलेक्ट्रॉन। ठीक है, लेकिन थ्री पी के बाद एनर्जी फोर एस से थ्री डी की तो जो एनर्जी होती है वो फोर एस से ज़्यादा होती है ना, तो थ्री डी में इलेक्ट्रॉन जो जाएगा वो फोर एस के भरने के बाद जाएगा। तो हम इलेक्ट्रॉन को अब थ्री डी में एंटर नहीं कराएंगे, इक्कीसवां इलेक्ट्रॉन किस में एंटर कराएंगे? हम फोर एस में एंटर कराएंगे। ठीक है, तो ये हो गया three P six four S one, three P six four S one, और थ्री डी में क्या रहेगा कॉन्फ़िगरेशन? ज़ीरो।
ठीक है भाई, थर्ड शेल को थर्ड के साथ ही तो लिखोगे और फोर्थ को फोर्थ के साथ लिखोगे। तो थ्री पी के अंदर इलेक्ट्रॉन जब चला जाएगा तो चल थ्री पी के अंदर फिलअप करने के बाद आप अगला इलेक्ट्रॉन फोर एस के अंदर डालोगे तो सही, लेकिन थ्री डी में CONFIGURATION को क्या रखोगे, थ्री डी में CONFIGURATION क्या रखोगे, तब तक जीरो रखोगे जब तक कि फोर एस फिल नहीं हो जाए। अगर फोर एस पूरा भर जाए, फोर एस में दो इलेक्ट्रॉन आ गए पूरे, तो फिर उसके बाद आप थ्री डी में इलेक्ट्रॉन डाल दो। तो आप इक्कीस इलेक्ट्रॉन को जब भरोगे तो फोर एस में आ गए दो इलेक्ट्रॉन, थ्री डी में आ गया एक इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो आप इस CONFIGURATION को अगर लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो क्या क्या आएगा। अब आप इस बात को काउंट कर लो कि टोटल एस में कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, तो एस में टोटल आ गए आठ इलेक्ट्रॉन। पी के जरा चेक कर लो तो पी में कितने आ रहे हैं टोटल मिला करके बारह इलेक्ट्रॉन, सही है। और डी में कितना आ पाया है, एक इलेक्ट्रॉन। अब अनपेड इलेक्ट्रॉन की वैल्यू अगर काउंट करोगे तो अनपेड इलेक्ट्रॉन की वैल्यू डी में ही तो आ रही है, कितनी आ रही है, एक ही तो आ रही है, क्योंकि थ्री डी वन लगा हुआ है। ठीक है, तो अनपेड इलेक्ट्रॉन की वैल्यू कितनी हो गई, वन। ठीक है बेटा, तो आपने जो समझा वो ये कि इक्कीस इलेक्ट्रॉन है, इक्कीस इलेक्ट्रॉन किसके अंदर होते हैं, स्कैंडियम के अंदर। यानी ये जो क्वेश्चन बना है वो किस पर बेस्ड है, स्कैंडियम पर बना हुआ है। इक्कीस इलेक्ट्रॉन जो आपने फिलअप करे हैं उसका CONFIGURATION आप निकाल लो, तो CONFIGURATION की वैल्यू आ गई one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D one. सही है, four S two, three D one. तो ये डाल दिए सारे इलेक्ट्रॉन हमने, three S two, two P six, four S two और थ्री डी वन। सही है, लेकिन थर्ड शेल को थर्ड के साथ ही लिखना। तो एक बार फोर एस जब भर जाएगा तो थ्री डी में इलेक्ट्रॉन डालोगे, लेकिन थ्री डी को लिखोगे कहाँ, थ्री पी के साथ लिखोगे। तो फोर एस भरने के बाद थ्री डी में आपने इलेक्ट्रॉन डाल दिया, CONFIGURATION आ गया निकल करके। ठीक है, तो ये हो गया आपके पास पूरा फिलिंग का पैटर्न। अब इस क्वेश्चन को करने के लिए हमने बेसिकली लगाया कि क्या क्या रूल, हमने इसके अंदर AUFBAU का भी यूज़ किया, हमने इसके अंदर हुंड्स का भी यूज़ किया। ठीक है, ध्यान रखना थ्री डी की एनर्जी फोर एस से ज़्यादा ज़रूर होती है, लेकिन जब आप लिखोगे तो लिखने के लिए थ्री डी को फोर एस के, थ्री डी को थर्ड शेल के साथ ही लिखोगे, यानी थ्री पी के साथ ही लिखोगे। ठीक है, तो ये आ गया CONFIGURATION आपके पास। अब इसमें से जो टोटल अठारह इलेक्ट्रॉन है, वन एस टू से लेकर के थ्री पी सिक्स तक, टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, अठारह इलेक्ट्रॉन। अब इन अठारह इलेक्ट्रॉन को आप कंडेंस करके क्या लिख दो, आर्गन। तो स्कैंडियम का अगर आप छोटा करना चाहो CONFIGURATION तो आप लिख सकते हो argon three D one four S two, got it. तो ये हो गया आपके पास इक्कीस इलेक्ट्रॉन का CONFIGURATION argon three D one और फोर एस टू। कंडेंस करके हमने CONFIGURATION को लिख लिया।
अब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के नंबर कितने आ रहे थे इस क्वेश्चन के अंदर? एक आ रहे थे। जब भी किसी एटम के अंदर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के नंबर आपको मिलेंगे ना, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के नंबर ये डिसाइड करते हैं कि कंपाउंड जो है उसका मैग्नेटिक मोमेंट क्या होगा। उस मैग्नेटिक मोमेंट के दो तरह के करेक्टर होते हैं, या तो सब्सटेंस पैरामैग्नेटिक होगा या डायमैग्नेटिक होगा। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जब भी आएंगे तो कंपाउंड जो है वो कहलाएगा पैरामैग्नेटिक, और अगर इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हो गए तो बोले जाएंगे डायामैग्नेटिक। पेयर्ड कंडीशन यानी कि डायामैग्नेटिक, ठीक है, पेयर्ड कंडीशन यानी कि डायामैग्नेटिक, और अनपेयर्ड कंडीशन यानी कि पैरामैग्नेटिक। अब ये पेयर्ड या अनपेयर्ड कंडीशन जो होती है ना, जिससे कि हम ये पता करते हैं कि डायामैग्नेटिक होगा या पैरामैग्नेटिक होगा, ये एक्चुअल में हमको एटम का बिहेवियर बताती है एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, कि एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एटम किस तरह से बिहेव करेगा। अगर पैरामैग्नेटिक हुआ ना तो वो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में वीकली अट्रैक्ट हो जाएगा, और अगर डायामैग्नेटिक हुआ तो वो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर वीकली रिपेल हो जाएगा। ठीक है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर वीकली रिपेल हो जाएगा तो पैरामैग रिपेल हो जाएगा तो डायामैग्नेटिक, और अगर अट्रैक्ट हो गया तो पैरामैग्नेटिक। अब कितना अट्रैक्ट होगा कितना रिपेल होगा इसकी भी अपनी कुछ वैल्यू होती है, तो इस वैल्यू को हम कैलकुलेट करते हैं। तो कैलकुलेट करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं मैग्नेटिक मोमेंट का एक फॉर्मूला। हम इस्तेमाल करते हैं मैग्नेटिक मोमेंट का एक फॉर्मूला। तो वो मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला कैसे कैलकुलेट होगा? तो उस मैग्नेटिक मोमेंट के फॉर्मूले को निकालने के लिए एक रिलेशन का यूज़ करा जाता है। ठीक है, तो वो रिलेशन क्या है? तो मैग्नेटिक मोमेंट को रिप्रेजेंट जो करा जाता है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए लेटर म्यू का यूज़ करा जाता है। मैग्नेटिक मोमेंट को रिप्रेजेंट करने के लिए लेटर म्यू का इस्तेमाल करा जाता है। ठीक है, कैसे कैलकुलेट करोगे? तो मैग्नेटिक मोमेंट को कैलकुलेट करने के लिए आपने इस्तेमाल किया लेटर म्यू। ठीक है, जो निकाला किसके लिए जाता है? केवल पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए। ठीक है, क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जब तक नहीं होंगे ना ये मोमेंट आएगा ही नहीं, मोमेंट की वैल्यू जीरो आ जाएगी अगर इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हुए तो। ठीक है, अब ये जो मैग्नेटिक मोमेंट होता है ये खुद दो तरीके का होता है, या तो होता है इसका स्पिन मोमेंट या निकाला जाता है ऑर्बिटल मोमेंट। स्पिन मोमेंट जो होता है ना उसके लिए निकालने के लिए फॉर्मूला होता है mu is equals to under root में four S S plus two.
एस का मतलब क्या है? स्पिन वैल्यू। स्पिन वैल्यू कैसे निकाली थी? एन बाई टू से। एन बाई टू का, एन बाई टू के अंदर एन का क्या मतलब है? नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और दूसरा होता है तुम्हारे पास ऑर्बिटल मोमेंट। तो इस ऑर्बिटल मोमेंट को निकालने के लिए यूज़ किया जाता है अंडर रूट में N N plus two. Unit होती है बी एम। बी एम का मतलब होता है बोहर मैग्नेटॉन। मैग्नेटिक मोमेंट की यूनिट होती है बोहर मैग्नेटॉन, ठीक है। बोहर मैग्नेटॉन डिटेल में फिजिक्स में आप पढ़ोगे, ठीक है। ट्वेल्थ की फिजिक्स के अंदर पढ़ाया जाएगा मैग्नेटिक मोमेंट के बारे में। बस यूनिट याद कर लेना, यूनिट इसकी बी एम के अंदर होती है, यानी कि बोहर मैग्नेटॉन बोला जाता है। एन का क्या मतलब है? तो एन का मतलब है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। अब मान लो कि एन की वैल्यू फाइव है और आप मोमेंट निकाल रहे हो, तो मोमेंट की वैल्यू कितनी आएगी? एन एन प्लस टू वाले फॉर्मूले से root twenty root thirty five. और रूट थर्टी फाइव का मोमेंट अगर कैलकुलेट किया अंडर रूट लगा करके, तो क्या वैल्यू आ रही है? Five point nine two B M, ठीक है। ये मैक्सिमम मोमेंट की वैल्यू होती है। वो मैक्सिमम मोमेंट की वैल्यू डी के लिए आती है कितनी? फाइव पॉइंट नाइन टू, ठीक है। यानी डी के अंदर अगर पाँच इलेक्ट्रॉन है तो मोमेंट जो आएगा मैक्सिमम वो फाइव पॉइंट नाइन टू आएगा। अब जैसे कि यहाँ क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, ये दो क्वेश्चन आपके होमवर्क हैं कि in which of the following AUFBAU principle is violated, सही है। In which of the following AUFBAU principle is violated. और अगला क्वेश्चन है कि रूबिडियम जिसका कि एटॉमिक नंबर थर्टी सेवन है, इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन के चारों क्वांटम नंबर की वैल्यू निकालनी है, सही है। रूबिडियम के वैलेंस शेल के जो इलेक्ट्रॉन है उसके चारों क्वांटम नंबर की वैल्यू निकालनी है। तो आप रूबिडियम का कॉन्फ़िगरेशन करो।